उसे खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
अब बढ़ते हैं बिहार की ओर, जहां जल जमाव को लेकर अब तेजस्वी तेजस्वी का नया तंज ने नया तंज कसा है और उन्होंने कहा है कि शुक्र है नीतीश कुमार ने हमारी बात को स्वीकारा है।
जी, यहाँ पर जिस तरीके से पटना में जलजमाव हुआ, उसके बाद सोमवार को यहाँ नीतीश कुमार की अध्यक्षता में एक बैठक की गई। उस बैठक के बाद कल मंगलवार को यहाँ पर बहुत से ऐसे वहाँ पे अधिकारी थे जिन्हें सस्पेंड किया गया। कुछ की 25 ऐसे अधिकारी थे वहाँ पर जिनका वेतन रोक दिया गया और साथ ही शो कॉज नोटिस भी उन्हें दिया गया और सात दिन का उन्हें समय दिया गया कि आप शो कॉज नोटिस पर रिप्लाई करें। और साथ ही उन्हें यह भी कहा गया कि किसकी जिस जिनकी भी लापरवाही से ये हुआ है उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो उस पर यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वीा यादव ने जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि शुक्र है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आखिरकार आखिरकार हमारी बात को स्वीकारा है कि ये बाढ़ नहीं थी और सरकार की लापरवाही थी और भ्रष्टाचार की वजह से ही यहाँ पर जो इतना जलजमाव है वो हुआ था। और साथ ही उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने ये भी कहा कि नीतीश कुमार ने यहाँ पर जनता की आंखों में धूल झोंकने का काम किया है और जनता की आंखों में धूल झोंकने में वो एक माहिर खिलाड़ी हैं। तो इस तरीके से उन्होंने यहाँ पर तंज कसा है और उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से नीतीश कुमार ने अपनी सरकार पर मतलब उन्होंने जितना भी टीकरा था इस सारी लापरवाही का वो छोटे मोटे कर्मचारियों पर फोड़ दिया है, खुद इसकी एक भी जिम्मेदारी नहीं ली है। तो नीतीश कुमार के द्वारा इतनी बड़ी कार्रवाई करने के बाद, क्योंकि अगर बात की जाए तो इक्यावन वहां पर इंजीनियर्स जो थे उन्हें सस्पेंड कर दिया गया, 25 से ज्यादा अधिकारी हैं उनके यहाँ पर वेतन रोक दिया गया। तो इतनी बड़ी कार्रवाई करने के बाद भी नेता प्रतिपक्ष का यही कहना है कि छोटे मोटे कर्मचारियों पर उन्होंने इसका टीकरा फोड़ दिया और खुद इसकी एक भी जिम्मेदारी नहीं ली।